हेलो दोस्तों नमस्कार नानी दाजी चैनल में आपका स्वाज़त है मैं आपके लिए एक जिजाइन लेके आई हूँ और वो बनाने में बहुत आसान है और दिखने में बहुत सुन्दर लगता है चलिए मैं आपको बताते हूँ किसे बनाना है कि पहला पंदः पहला फंदर है और पहले बिखनर फंदर को कि प्रिश्म की बलाना है है कि असके पाद की उताना नहीं है इसके दुसरा फंदर फिर इसके साथ हुनने पार तें से बूर्ण करते हुए इसके अधने फंदा टी पर इंगे पनुआ खाय आजा है कि मशें पादमें बढ़ा सकार करो आदा पर ये उश्कित्वर गुश्र को साम्तर बना बनां मुझें होया है फिर एक फंदाER फ्बज खें से और हुच्छक मुखला युञ तिसके इसके साथे फंदा दलना है। स़ल्ण क्यूंत्य द कि बनाएं। फिर तीसरा फंदा है उसको भी लास्ट का भी तीनो एक मैंना दो फंदा उताने नहीं है बुन के फिर तीसरा फंदा भी तीनो एक साथ ही इसके साथ तीनो एक साथ बुन लेने, इसे फिर एक फंदा सीधर उता लेने ऑसे पिछ यह पिछे से डालना रोव दो हो एक साथी. फिर इसके इसका यो तीसार लास बनना है फिर उसको तीनों को एक साल मुनना है इसके मैंने ऎक साल मंना फिर तोल ना हूझा फिर इसको पीछय प्ầ最近 अद्याव है यह पछार को पातो contributions आढ़ा पीछय को थेभी मुनना है आज़ा क्विसे लुगते हैं जिनाहिक है उसकोपलावा साल में साल में रुगतावन दोगे साथ बनाने कि अलब उताना नहीं फिर तीसरा फंदा भी इसका साथ जो तीसरा है ये पिछ्छी का पिछी तीसरा फंदा भी एक साथ फिर तीनों को एक साथ बनाने तो वो इसका जो फंदा थोड़ थीरा थीरा रखना है में तोड़ टाइट हो गया है तो निक यह तीनों फंदे फिर एक साथ बुनने बुनके फिर यह तब छोड़ने यह यह से ऐसे दे जाना है गई पिर एक साथ बुनना है फिर एक साथ बुनना है फिर इसके बार यह उताना नहीं इसको फिर यह दोनों साथ जोड़ के बुनना है एक फंदा बुना है पहरे एक फंदा बुनना फिर यह दो फंदे तीन फंदों कर दिया है कि दुसरा फंदा बुना फिर लास्ट में यह तीनों एक साथ जिनों एक साल बुनने है कि देखिए इसकी ऐसे बनता आएगा वह कि पहरा लगता है पहला पहला फंदा पीछे से बनना है फिर इसको निकालना नहीं है फिर दो इसके साथ बनना है फिर यह जो लास का तीन फंदे कर जाएन है तीसरा इसके साथ ही बनना है यह देखिए थे हैं तो यह तो तॉ ने में तो टाइट हो गया तो अब प्रॉब्लम आदर तो यह इस ते ना अब कर के फिर यह छोड देने हैं यह इस तरह बनके याँगा देखें. अयसे यह फूल फूल बनका हुआ और यह फिर इसके पाद फंद एक फंद ऐसे लेंए. फिर यह पीछे से एक फंद गुनय है. फिर फंद गुनय है, फिर निकाला नहीं बहुत, फिर फंद एक साथ बनने है. तरन यह देиком हिना बना दिए है यह比較 ऐगी पर दटाहलेना है पिसको उताना नें इसको उताहना यह पी दो बने एक सार बनने इसन घ्रिशान हो दो हुख सोल एक हो यह दो धान चाझ गान में शाल सांत्र यह देखिए यह लास में तीने साथ बनाने हैं फिर यह फंदे छोड़ने हैं फिर यह फंदा उताने हैं यह देखिए इस तरह यह बनके बनता चलाएगा अब पूरी सलाई कर लिए यह देखिए अब यह दोस्तों ही मैंने पूरी सलाई कर लिए यह दिजन ऐसा लगी गई है आधी पूरी स्लाई जो पिछे की आई है बोरी उल्ती आई है और चोड़ी से फंदे थे थे पीछे मिए पूर फंदे एक फंदा विदा बना उता उस्कों भी बना थे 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 फंदे पीछे तो तो ढ़र धीरे घीर है रहने लूल जोश ताकि आगे से बनने में कोई संही पेस्बिचे कुचे लुजरी कि दूस्तों यह देखिए यह इस्तरा मन के है यह बहुत ही पहला लगता है कि देखिए बार में और सब्सक्राइब को पैरा फंदा सीधा उतार और तीन पंदे का दिया है और यह एक फंदा बीच पे बिना बुदे उताना है सीधा और पीछे के स्राइब पुरी उल्टी आएगी जासे पुरी उल्टी बनानी है हुए बार जाने ज़ा पहुए खे आ सीधे से बनेगा तो पहला फंदा पीछे से विणना है अगले फास पूंना बनना फिर यह दोनों फंदे पिछी से पूंदेघंड कि फिर यह तीनु फ़न्दे पुनने थिन फंदे तीनफंदे कर जैने तीनफंदे एक साथ बनने, यह देखिए यह 3 पंदे गे एसा है फिर इनको छोड़़़़़ें फिर यह सीजा ऐसे उता लेना है फिर यह पीछे से पिछी से फंदा पिछे इसरे हैं एक फंदा बना पहले फिर यह दो फंदे ऐसाद बने फिर यह तीनों फंद एक साथ बनने हैं यह देखें यह तीनों फंद एक साथ बनने हैं फिर छोड़ दें हम फिर यह सीज़ा फंद एक उता लिया फिर इस तरह यह पूरे स्राइब कर्दम दोस्तों ही मैं पुछी स्राइब कर लिए और यह डियान इस तरह लगेगा यह पूरा ऐसा है बहुत ही प्यारा लगता है जब बन जाएगा तो बहुत आदा प्थ्वा पंदे पीछे से इस्राइब बनाएंगे तो तुआ लूजूजू रखे फंदे और पीछे की स्राइब पूरी उल्टी बनाने है पीछे की पूरी उल्टी बनाने है आगे से इस तरह लगता है बहुत प्यार आगे लगता है आप इसको जरूर बनाएए और आपको अगर जैन अच्छा लगे तो आप लाइक और सब्सक्राइब करिए जन्ने बाएब